दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं DK Hindi news YouTube channel और मैं देवेंद्र सैनी आपको बताने जा रहा हूं खास और बढ़िया जानकारियां। जैसा कि हम देख रहे हैं कि पंजाब में अब मिलेगा घर घर राशन, लॉन्च हुई अमलोह में गली गली घूमे सीएम भगवंत मान और अरविंद केजरीवाल। तो ये योजना पंजाब में लॉन्च हो चुकी है। अमलोह के गांव दारा सिंह वाला में मान और केजरीवाल खुद गलियों में घूमे और लोगों को राशन बांटकर उन्हें योजना के बारे में बताया। तो ये है आम आदमी के लिए एक बड़ी पहल राज्य सरकारों की कि घर घर में मिलेगा अब राशन पंजाब के अंदर। इसके अलावा आप देख रहे हैं DK Hindi News, तो हम बताने जा रहे हैं आपको और बड़ी खास खबरें। पूरे देश में 22 जनवरी को सरकारी अवकाश घोषित करने करें जदयू सांसद ने सरकार से मांग की। जैसा कि आपको पता है, अयोध्या में भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा 22 जनवरी 2024 को हुई, तो अब 22 जनवरी को सरकारी अवकाश घोषित करने की मांग की जा रही है। जदयू सांसद ने सरकार से मांग की है, तो अब देखते हैं सरकार क्या करती है इस पर फैसला। इसके अलावा झारखंड के किसानों की चमकेगी किस्मत, चंपई सोरेन ने दी करोड़ों की सौगात, लोन माफ करने को लेकर भी कह दी बड़ी बात। तो देखिए, झारखंड के किसानों की अब किस्मत चमक रही है। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने चार सौ छप्पन करोड़ रुपए की पाइपलाइन योजना की आधारशिला रख दी। अब इसके अलावा और बड़ी खबर क्या है, तो देखिए, किसान भाइयों को ऋण माफी योजना की सौगात भी दी है झारखंड के मुख्यमंत्री महोदय ने। अब जिसमें हम देख रहे हैं कि मुख्यमंत्री ने कहा हमारी सरकार, जी हां, मुख्यमंत्री ने क्या क्या कहा, हमारी सरकार किसी कि हमारी सरकार ने किसान भाइयों को ऋण माफी योजना की सौगात दी है। पिछले चार सालों में दस लाख से अधिक किसान भाइयों को केसीसी ऋण देने का कार्य भी किया गया। अब हमारे किसान भाई बंधु भी आर्थिक, शैक्षणिक और सामाजिक रूप से आगे बढ़े सके, इसके लिए हेतु सिंचाई योजनाओं को भी धरातल उतारा जा रहा है। यानी सिंचाई योजनाओं को भी क्या किया जा रहा है, धरातल पर उतारा जा रहा है। पीएम विश्वकर्मा योजना का खुल गया लॉगिंग, आ चुके हैं तीस हजार से अधिक आवेदन। जी हां, पीएम विश्वकर्मा योजना जिसके तहत क्या है, तीन लाख रुपए मिलेंगे कारीगर को अपना रोज़गार, कार्य उद्योग को बढ़ावा देने के लिए और पंद्रह हज़ार रुपए तक का टूल किट भी मिलेगा। जी हाँ अभी इसके लिए कोई अंतिम तिथि निर्धारित नहीं की गई है। तो पीएम विश्वकर्मा योजना में मिलेगा लोन। जैसा कि आपको पता है कि यह पारंपरिक कारीगर और शिल्पकारों को समर्थन देने के लिए एक केंद्रीय योजना है। कारीगर और शिल्पकारों को पीएम विश्वकर्मा सर्टिफिकेट और आईडी कार्ड के ज़रिए पहचान दी जाएगी। पहली बार में 18 पारंपरिक व्यापारों को शामिल किया गया है। पाँच फ़ीसदी की रियायत ब्याज दर के साथ एक लाख रुपए पहली किस्त और दो लाख रुपए दूसरी किस्त क्या है, ऋण सहायता भी मिलेगी। तो ये थी बड़ी और खास खबर। जैसा कि पीएम विश्वकर्मा योजना के बारे में हम बता दें कि 17 सितंबर 2023 को लॉन्च हुई। प्रधानमंत्री नरेंद्र योजना प्रधानमंत्री नरेंद्र यो, योगी जी मोदी जी ने लॉन्च की। जी हाँ योजना से 18 पारंपरिक व्यापारों को जोड़ा गया जिससे क्या है पीएम विश्वकर्मा योजना का नाम दिया गया। 2030 तक गैर जीवाश्म स्रोतों से पूरी होगी पैंसठ प्रतिशत ऊर्जा जरूरतें। केंद्रीय मंत्री बोले CO2 के के लिए विकसित देश जिम्मेवार। तो ये थी बड़ी और खास खबर। और भी बने रहे हमारे साथ DK Hindi news YouTube channel में, जैसा कि बिजली और नवीनीकरण ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने कहा कि ओ सीओपी 26 में हमने इस बात की प्रतिबद्धता जताई है, जताई थी कि 2030 तक हमारी ऊर्जा जरूरतें 50 प्रतिशत गैर जीवाश्म स्रोतों से पूरी होगी। हालाँकि जिस गति से हम चल रहे हैं उसमें से यह साठ प्रतिशत, पैंसठ प्रतिशत होगा। ऐसे में जो हमने वादा किया था उसे हम बहुत आगे होंगे। तो ये थी कुछ खास खबर। अब जैसा कि देश में हो रहा दुनिया का सबसे बड़ा railway station redevelopment, Ashwini Vaishnaw बोले 50 साल आगे को ध्यान में रखकर हो रहा है काम। जी हाँ, रेलवे का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन का डेवलपमेंट भी हो रहा है। तो बने रहे हमारे साथ DK Hindi news YouTube channel में, ताकि आपको बताएँ कि अगली न्यूज़ है सत्रहवीं लोकसभा का आखिरी सत्र समाप्त। लोकसभा में पिछले पाँच वर्षों में 222 विधेयक पारित। जी हाँ, लोकसभा में पिछले पाँच वर्षों में 222 विधेयक पारित हो चुके हैं। सत्रहवीं लोकसभा का आखिरी सत्र भी समाप्त हो गया है।
अब बने रहे हमारे साथ। प्रमोद कृष्णम के खिलाफ कांग्रेस का बड़ा एक्शन, छह साल के लिए पार्टी से निकाल दिया गया है उनको, प्रमोद कृष्णम को। जी हाँ, कांग्रेस नेता आचार्य प्रमोद कृष्णम को पार्टी से छह साल के लिए निष्कासित कर दिया गया। अब देखिए, अब इसमें देश में सजाए मौत वाले कैदियों की संख्या बढ़ी, टूटा 20 साल का रिकॉर्ड, देखे रिपोर्ट। जी हाँ, अब तक जो सजा पाने वाले लोगों की संख्या थी वह बढ़ गई। अब एनएलयू देश में पाँच सौ इकसठ कैदी झेल रहे हैं मौत की सजा। 2023 में सुप्रीम कोर्ट ने मृत्यु दंड के चारों आरोपियों को कर दिया था बरी। तो ये थी बड़ी और खास खबरें। अब बात करते हैं, जैसा कि हम देख रहे हैं DK Hindi news YouTube channel, तो दोस्तों एक लाइक तो बनता है, अगर अच्छी खबर लगे तो इसको शेयर भी जरूर करें। जैसा कि जम्मू कश्मीर में 10 जगहों पर एनआईए छापे, टेरर फंडिंग मामले में एक्शन, तमिलनाडु में कार बम ब्लास्ट को लेकर 27 जगह सर्चिंग की गई। तो ये भी एक अच्छी खबर है कि अब देश में हाल खराब करने वाले, माहौल खराब करने वाले लोगों के यहाँ छापे दिए गए। हरियाणा में दिव्यांग बनेंगे एस सी एस अफसर। जी हाँ, एस सी एस अफसर बनेंगे। सरकार ने बदले नियम, हिंदी अंग्रेजी एग्जाम में 35% अंक वाले मेरिट में आगे में आएँगे। जी हाँ, पहले इससे पहले दिव्यांगों के लिए एस सी एस की हिंदी और अंग्रेजी भाषा अनिवार्य पेपर में प्रत्येक न्यूनतम 45% अनिवार्य थे। तो अब हरियाणा सरकार ने बदल दिया कुछ नियम, जिससे दिव्यांग भी अफसर बन सकेंगे। हिंदी इंग्लिश के पेपरों में कम नंबर आने पर भी। हरियाणा में पटवारियों की हड़ताल खत्म हो गई है। सरकार ने मांगे मान मानी मिलेंगे तीन सैलरी इंक्रीमेंट, दो दौर दौर की वार्ता के बाद हुआ फैसला। ये थी बड़ी खबर। तो जैसा कि आप देख रहे हैं DK Hindi News, तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताएँ कि आपको हमारे जरिए बताई गई खबरों खबर कैसे लगी। पंजाब के 27 किसान संगठनों की हरियाणा सरकार को क्या है चेतावनी है। 13 फरवरी को धक्केशाही की, तो 16 को हम दिल्ली कूच करेंगे, सड़क रेल दो टोल बंद करेंगे। जी हां, किसान आंदोलन उग्र प्रदर्शन के लिए तैयार हो गया है। दिल्ली में विभिन्न सुरक्षा इंतजाम कर दिए हैं। पिछली बार भी आपने देखा किसानों ने कितना चक्का जाम किया था, यातायात जाम किया था, और अब एक बड़ी रणनीति अपनाई है किसान आंदोलन के रोकने के लिए कि ट्रैक्टरों में 10 लीटर से अधिक डीजल नहीं भरेंगे पेट्रोल पंप। जी हाँ, हरियाणा सरकार ने पेट्रोल पंप को विशेष हिदायत दी कि 10 लीटर से ज़्यादा पेट्रोल नहीं भरेंगे ट्रैक्टरों में, जिससे कि वो हरियाणा से दिल्ली के लिए क्या है, आंदोलन में ट्रैक्टर लेकर ना पहुँच सके। तो ये थी कुछ बड़ी अपडेट। अब मरे हुए परिजन से बात करवा रहा एआई। जी हाँ, ये बड़ी विचित्र बात लग रही होगी, लेकिन अब मरे हुए परिजनों से बात करवा रहा है एआई। चीन में मृतकों की आवाज़ सुनवाने का कारोबार जोरों पर है, बुज़ुर्ग पेरेंट्स ले रहे मदद। जी हाँ, आवाज़ सुनवाने का कारोबार बुज़ुर्ग पेरेंट्स ले रहे हैं मदद, यानी मृत व्यक्ति से भी बात हो, हो रही है एआई के ज़रिए। देखिए कितनी विचित्र बात सामने आई है कि एआई टेक्नोलॉजी के ज़रिए, जिससे बुज़ुर्ग पेरेंट्स भी मदद ले रहे हैं। और छत्तीसगढ़ में 35 लाख से ज़्यादा आवेदन जमा, आखिर महतारी वंदन योजना के लिए प्रदेश भर में उत्साह, महिलाएँ बोली सम्मान जनक जीवन कर सकेंगे निर्वाह। महतारी वंदन योजना छत्तीसगढ़ सरकार ने शुरू की थी और जिसमें आवेदन मांगे थे तो 35 लाख से अधिक आवेदन आ गए हैं। दिल्ली में अब खाली प्लॉट में कूड़ा फेंका तो कटेगा चालान, मेयर का आदेश, टीन से ढककर कर लगाएँगे निगम संपत्ति का बोर्ड। जी हाँ, जो जगह जगह कूड़ा कचरा फेंक देते थे तो अब नहीं फेंक सकेंगे लोग खाली प्लॉटों में कूड़ा कचरा। एक प्रदेश में एक अप्रैल से लागू होगा आबकारी नीति, किसानों की आय बढ़ाने के लिए अंगूर, जामुन, शहद का उत्पादन कर शराब बनाने की देगी छूट सरकार देगी। जी हाँ, किसानों की आय बढ़ाने के लिए अंगूर, जामुन और शहद का उत्पादन कर शराब बनाने की छूट सरकार देगी। जैसा कि झाबुआ में पीएम मोदी की पहली चुनावी सभा, जी हाँ, झाबुआ में पीएम मोदी की पहली चुनावी सभा के मायने एमपी में छह आदिवासी सीटों के अलावा पश्चिमी गुजरात और राजस्थान में भी सदेगा भी सदेगा। जी हाँ, जो चुनाव में सीटों का गणित लगाया है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 फरवरी को झाबुआ की धरती से एमपी में लोकसभा चुनाव प्रचार का आगाज़ करे कर दिया है। जी हाँ, अब देखते हैं, अब चलती ट्रेन में नहीं देने होंगे ज़्यादा रुपए। जी हाँ, ये बड़ी अच्छी खास बात है। कई बार हमारी ट्रेन छूट जाती थी, टिकट ना लेने के कारण नहीं नहीं ले पाते थे, तो अब चलती ट्रेन में नहीं देने होंगे ज़्यादा रुपए। कोटा रेलवे मंडल ने शुरू किया डिजिटल पेमेंट, यात्री कर सकेंगे ऑनलाइन आवेदन, ऑनलाइन पेमेंट। जी हाँ, कोटा रेलवे मंडल ने शुरू कर दिया है डिजिटल पेमेंट और यात्री कर सकेंगे ऑनलाइन पेमेंट, जिससे उन्हें क्या है टिकट मिल जाएगा रेलवे के अंदर, ऐसा अनुमान जताया जा रहा है। सरकारी ऑफ़िस में स्वच्छता अभियान, पुरानी फाइलों को व्यवस्थित किया कलेक्टर ने दिए ई फाइलिंग लागू करने के निर्देश। जी हाँ, सरकारी ऑफिसों में भी अब स्वच्छता अभियान नजर आ रहा है। कलेक्टर ने आदेश दे दिए हैं ई फाइलिंग करने के, जिससे कि ऑफिसों में पुरानी फाइलें कई बार खराब हो जाती थी, आग लग जाती थी, तो अब ई फाइलिंग करने से वो सभी फाइलें सुरक्षित हो जाएँगी। तो देखिए, छत्तीसगढ़ में बिजली बिल हाफ योजना जारी रहेगी। बजट में पुलिस कोर्ट में भर्तियाँ, किसान को दस और बड़ी राहतें। जी हाँ, पीएम आवास योजना के लिए आठ हजार तीन सौ उनहत्तर करोड़ रुपए। जी हाँ, स्टेट कैपिटल योजना के लिए पाँच करोड़ रुपए। महतारी वंदन के वंदन में पात्र महिलाओं को बारह हजार रुपए सालाना मिलेंगे। छत्तीसगढ़ छत्तीसगढ़ उद्यम क्रांति योजना लागू की जाएगी। छत्तीसगढ़ उद्यम क्रांति योजना लागू की जाएगी। कृषक उन्नति में दस हजार करोड़ रुपए का निवेश किया जाएगा। इन्वेस्ट इंडिया की तर्ज पर इन्वेस्ट छत्तीसगढ़ के लिए पाँच करोड़ रुपए। जल जीवन मिशन योजना में पैंतालीस सौ करोड़ रुपए। जी हाँ, और भी बड़ी योजनाओं को शामिल किया गया है जिससे कि छत्तीसगढ़ का अधिक से अधिक विकास हो सके। तो ये थी खास खबरें। महिलाओं से 22 फरवरी से चर्चा करेंगे पीएम मोदी। कोरबा में एनजीओ और स्वयं सहायता समूह से जुड़ी महिलाओं का किया जाएगा सम्मान। जी हाँ, यानी 22 फरवरी से चर्चा करेंगे पीएम मोदी और कोरबा में एनजीओ और स्वयं सहायता समूह से से जुड़ी महिलाओं को क्या है सम्मान दिया जाएगा। तो ये थी बड़ी और खास खबरें। जैसा कि आप जुड़े हुए हैं DK Hindi news YouTube channel से, तो एक लाइक तो बनता है। अखिलेश बोले शिव की पूजा अयोध्या जाएँगे। जी हाँ, अखिलेश बोले शिव की पूजा कर अयोध्या जाएँगे। योगी का जवाब, अयोध्या नहीं जाना चाहते मगर ब्रिटेन अक्सर जाते हैं। सदन की कार्रवाई अनिश्चित काल के लिए स्थगित। जी हाँ, अखिलेश जी ने कहा शिव की पूजा करके अयोध्या जाएँगे, तो इसका तीखा जवाब दिया योगी जी ने, कहा कि अयोध्या जाने के लिए इनके पास टाइम नहीं है, इनके पास लंदन जाने के लिए टाइम है और अनिश्चित काल के लिए सदन स्थगित कर दिया गया है। प्रदेश में 1748 पंचायतें टीबी मुक्त, 20 फरवरी तक होगा पंचायतों का सत्यापन, मिलेगा टीबी मुक्त पंचायती सर्टिफिकेट। जी हाँ, योगी सरकार की बड़ी घोषणा है ये। तो देखिए किस तरह से टीबी मुक्त होता है हमारा भारत देश, जिसमें उत्तर प्रदेश मुख्य भूमिका निभा रहा है। 3.6 करोड़ लोगों को खिलाई जाएगी फाइलेरिया की दवा। 17 जिलों में छत्तीस हजार टीमें अभियान में शामिल होंगी। तो ये थी कुछ खास और बड़ी खबरें। जैसा कि आप जुड़े जुड़े हुए हैं DK Hindi News से हम बताने जा रहे हैं, तो 10 फरवरी से लेकर 28 फरवरी तक एक एक तक एक बार फिर इस अभियान को चलाया जाएगा, जिसमें घर घर जाकर स्वास्थ्य कार्यकर्ता अपने सामने लोगों को दवा खिलाएँगे। जी हाँ, यूपी लिफ्ट एक्ट 2024 पास, अब हादसों पर हर्जाना के साथ ही तय होगी ज़िम्मेदारी। शहरी क्षेत्रों में बढ़ते हादसों के कारण बनाए जा रहे हैं, लगेगा अंकुश। जी हाँ, यूपी में लिफ्ट एक्ट 2024 लागू करने की तैयारी की गई है। हज़ारों शिक्षकों ने निकाली मसाल जुलूस। साक्षरता परीक्षा को वापस लेने की सरकार की मंशा, नीतीश कुमार और के के पाठक के खिलाफ जमकर विरोध किया। जी हाँ, बिहार के अंदर हज़ारों शिक्षकों ने मसाल जुलूस निकाला है और साक्षरता परीक्षा को वापस लेने की, की सरकार की मंशा को भी बताया है। हिमाचल डिप्टी सीएम मुकेश की पत्नी पंचतत्व में विलीन, बेटी ने दी मुखाग्नि, सीएम सुक्खू ने दिया कंधा, सिम्मी को आया था हार्ट अटैक। जी हाँ, तो ये थी बड़ी कुछ खास खबरें और जुड़े रहे DK Hindi news YouTube channel में। जैसा कि हम बताने जा रहे हैं खास और बड़ी खबरें, जैसा कि हिमाचल सरकार पर भड़के बेरोजगार, जे ओ ए I T की अनिश्चितकालीन हड़ताल शुरू, बोले तीन महीने का वक्त मांगा, अब एक साल में नहीं निकला रिजल्ट। जी हाँ, जो रिजल्ट नहीं आया परीक्षा का, उसके लिए क्या है, बेरोजगार भड़क गए हैं, उन्होंने धरना प्रदर्शन जारी कर दिया। हिमाचल के पढ़े लिखे बेरोजगार को नौकरी नहीं मिलने से सब्र का बाँध टूटता नजर आ रहा है। तो ये खास खबरें। अब जैसा कि हिमाचल के युवा बन सकेंगे अग्निवीर, मंडी, कुल्लू और लाहौल स्पीति के उम्मीदवारों को मौका, 22 मार्च तक करना होगा पंजीकरण। तो हिमाचल के युवा अब अग्निवीर की भर्ती परीक्षा में शामिल हो सकते हैं 22 मार्च तक आवेदन करने पर। तो ये भी अच्छी खबर है बेरोजगार भाइयों के लिए। तो इसके अलावा हम देख रहे हैं कि अगली फ्लोर टेस्ट से पहले नीतीश सरकार ने निकाली बंपर वैकेंसी, शिक्षा विभाग विभाग सहित तीस हजार पदों की नियुक्ति। तो ये थी कुछ खास खबरें। उम्मीद है हमारे जरिए बताई गई आपको हिंदी न्यूज पसंद आएंगी।